नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. Sury Grahan का वैज्ञानिक महत्व होने के साथ ज्योतिषी और धार्मिक महत्व भी है। दो Sury Grahan लगने जा रहे हैं वैसे तो 2021 में, लेकिन जो पहला Sury Grahan है 2021 का वो 10 जून को लगेगा। और 10 जून को लगने वाला ये ग्रहण दोपहर एक बजकर बयालीस मिनट से शुरू होगा और शाम छः बजकर इकतालीस मिनट तक रहेगा। Sury Grahan उत्तरी अमेरिका, उत्तरी भाग और यूरोप, एशिया, उत्तरी कनाडा, रूस और ग्रीनलैंड में पूर्ण रूप से दिखाई देगा। यह ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, जिस वजह से सूतक काल भी मान्य नहीं होगा। ज्योतिष मान्यताओं के अनुसार सूतक काल वही मान्य होता है जहां पर ग्रहण दिखाई देता है। तो इस Sury Grahan के समय जो गर्भवती महिलाएं हैं वो जरूर सावधानी रखेंगी। आपको खुले आसमान के नीचे ग्रहण के वक्त नहीं आना है। इस समय बहुत ज़रूरी हो तो अपने गर्भ पर चंदन का लेप या तुलसी के पत्ते का लेप लगाकर अच्छे से पूरे कवर करके अपने आप को फिर आप निकलिए। दूसरी बात, आपको इसमें पत्ते या तिनके भी नहीं तोड़ना है, मिट्टी नहीं कोड़ना है, गार्डनिंग नहीं करना है और ना ही चाकू और छुरी का यूज करना है। कैंची से भी कोई भी चीज़ नहीं कट करना है, सिलाई नहीं करना है, यानी सुई धागा का प्रयोग नहीं करना है। इसके साथ ही आप इस समय ताला चाबी खोलना लगाना भी ना करें। क्या करेंगी? देखिए, आपको खासकर सावधान रहना होगा। और इस समय आप एक पानी वाला नारियल अपने गोद में या अपने पास हमेशा ही रखें जितने देर की ग्रहण रहता है। बाद में उसे किसी नदी में प्रवाहित करवा दें या पास के मंदिर में रख दें। ग्रहण इस बार का बहुत ही दुर्लभ और अनोखा है, तो इस ग्रहण का प्रभाव हर राशियों पर भी पड़ेगा। फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें।